चलती गाड़ी का टायर फट ने से हुआ हाथचा उदेपरवाडी कस्बे के निकटवर्ती सिकर दिल्ली स्टेड हाईवे पर नीम का जोडा की पास वेगेनार गाड़ी का अचानक टायर फट गया जिससे गाड़ी एनियंत्री थोकर पल्टी खा गई वहीं गाड़ी में सवार एक ही परिवार की लोग चोटी लोगे रहागीर वह अन्यवान चालकों की मदद से गाड़ी को खड़ा करकर घायलों को बहार निकाला वहीं अस्पताल में भरती करवाया गया जहां घायलों को हलकी चोटी आई है जिनको प्रात्मिक उपचार की बाद छुटी दे दिये सूचना पर उदेपरवाडी पुलिस मोक्या पर पहुंची वहीं घटना स्तलका जायजा लिया गया वहीं मोक्य पर सत्तिकरस्त गाडी को पुलिस के जवानों ने गाडी चालक की मदद कर टायर चेंज कर वाया गाडी चालक परवुदयाल जाट ने बताया कि चला से साकमबरी माता की जा रहे थे इस दोरान अचानक गाडी का टायर फट गया जिससे गाडी अनियंत्रित होकर पल्टी खा गई वहीं गाडी में सवार सभी लोग सुरक्षित बच गए वहीं उनको हलकी चोटे आई है सूचना पर उद्यप्रवाटी पुलिस मोक्या पर पहुंची वहीं गाडी चालक की मदद कर पुलिस की जवानों ने गाडी का टायर चेंज गरवाया इस दोरान पुलिस के जवान कॉंस्टेबल राम निवास ने नीरज हरकेस गाडी चालक की मदद की इस दोरान गाड़ी में सवार ममता पती योगेश पुस्पा देवी पती केदार सर्मा सोनु देवी पती विश्नु विश्नु सर्मा पिता ब्रज मोहन सर्मा के हलकी चोटे आई है